नमस्कार दोस्तों, मेरी Eg Electric Gyan YouTube में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम कुछ कंपोनेंट लेकर आज ये Samarsebale Starter के लिए ऑटो स्विच का सर्किट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर 12 वोल्ट बैटरी चार्जर का कैबिनेट है और यहाँ पर जीरो बारह वोल्ट का ट्रांसफार्मर है और ब्लू वाला वायर जो है इसका सेकेंडरी वायर है और रेड वाला वायर है प्राइमरी वायर है। और उसके बाद में यहाँ पर जीरो पीसीबी बोर्ड है जो आपको मार्केट में इजीली कम दाम में मिल जाता है। तो इसको आपको ले लेना है। इसमें दो टुकड़ा हम कर लेंगे और एक टुकड़ा दूसरे में लगाएंगे, एक टुकड़ा दूसरे में लगाएंगे। उसके बाद में यहाँ बी सी पाँच सौ सैंतालीस नंबर का ट्रांजिस्टर है, इसके बदले में बी सी पाँच सौ अड़तालीस भी लग सकता है। तो और यहाँ पर डायोड है जो कि चार हज़ार सात है। केवल एक एक के जो कंपोनेंट है इसमें लगेगा। यहाँ ऑन ऑफ स्विच है जो कि इस कैबिनेट में हमको लगाना है। तो अच्छा क्वालिटी का जो भी स्विच ले तो अच्छा क्वालिटी का ले ताकि ज़्यादा दिन तक चले। और यहाँ बारह वोल्ट का रिले है। ये रिले आप जितना एम्पियर में बढ़ा कर ले सकते हैं और अच्छा होगा, लेकिन जीरो बारह वोल्ट का ही लेना है।
जितना एम्पियर बढ़ा कर लेंगे और अच्छा होगा। और उसके बाद में यहाँ एलईडी होल्डर है, कुछ एलईडी है जो कि एक एक काम करना है, एक एक लेना है इसमें। और यहाँ पर 80 किलो ओम से लेके आपको 100 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस ले लेना है, जो कि रेजिस्टेंस पर ये एलईडी बल्ब पर लगाकर हम इसमें फिट करेंगे। ऐसे तो देखने में लगता है कि बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक एक कंपोनेंट को हम सर्किट तैयार करेंगे। जो कि यहाँ पर कुछ वायर है इस तरह का, छः वायर हमको लेना होगा। तो यहाँ क्या करेंगे, जीरो पीसीबी को दो भाग में हम काट लेंगे और एक पूरा सीट लेते हैं तो बहुत बड़ा साइज हो जाएगा, इसलिए इसको दो भाग में काट लेना है। और इस कैबिनेट में जो कि बारह वोल्ट चार्जर का एक कैबिनेट है, इसमें हमको इसे को फिट करना है, जो कि ये जीरो बारह वोल्ट का एक ट्रांसफार्मर है दो एम्पियर में। और यहाँ एक साइड में ट्रांसफार्मर को लगाना होगा। तो साइज के अनुसार मैंने उसमें कैबिनेट में होल कर दिया है। और ट्रांसफार्मर को लगाने से पहले इस ट्रांसफार्मर को चेक कर लेना है। मल्टीमीटर का कंटिन्यूटी शो करना चाहिए दोनों साइड में, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों साइड में। तो यहाँ सेकेंडरी वाला भी सही है और उसी तरह से चेक कर लेंगे प्राइमरी वाला। तो देख रहे हैं प्राइमरी वाला भी सही है। तो चलिए इस ट्रांसफार्मर को इस कैबिनेट में हम फिट कर लेते हैं।
और फिट करने के बाद में इसका कनेक्शन कैसे करना है, हम आज की वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार है, वीडियो को आप एंड तक देखना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल घंटी प्रेस करना ना भूलें। तो यहाँ एक एलईडी बल्ब ले लिए। एलईडी बल्ब मैंने 100 किलो ओम से 80 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस लगाकर आपको इस होल्डर में लगा लेना है। और यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच को इस तरह से इस तरह से होना चाहिए, इसमें लगा देंगे। तो यहाँ पर अच्छा क्वालिटी का हम स्विच यूज करेंगे। तो यहाँ पर मैंने रेड कलर का वायर, सबसे पहले रेड कलर का वायर ले लेते हैं साइज़ के अनुसार। आपको जितना स्टार्टर में लगाना होगा उसके अनुसार आप वायर को काट लेंगे। तो चलिए मैंने दो वायर रेड कलर का दो वायर का टुकड़ा ले लिया और एक रेड कलर का एक वायर और ट्रांसफार्मर का रेड कलर का प्राइमरी वाला एक वायर वापस में ज्वाइन कर लेंगे। और जो रेड कलर का इंडिकेटर लगाए हैं, रेड कलर का इंडिकेटर का एक साइड पॉइंट पर हमको इस तरह से जंपर कर देना है, सोल्डिंग कर लेना है। इसको अच्छी तरह से रंगे से सोल्डिंग कर लेना है। तो चलिए मैंने सोल्डिंग कर लिया, बच गया एक वायर। तो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस लगाए हैं एलईडी बल्ब पर, तो एलईडी बल्ब का रेजिस्टेंस जो लगाए हैं, रेजिस्टेंस का स्विच के ऊपर वाला पॉइंट पर इस तरह से हम मोड़ लेते हैं। और उसके बाद में इस पर ट्रांसफार्मर का जो एक रेड कलर का वायर बच रहा था प्राइमरी वाला, तो इस पर हम सोल्डिंग कर लेंगे। और स्विच के नीचे वाला पॉइंट पर रेड कलर का जो दो वायर हम बाहर निकालेंगे, जो कि स्टार्टर से कनेक्शन करना है, तो स्विच के नीचे वाला पॉइंट पर इसको सोल्डिंग कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से इसको सोल्डिंग कर लेते हैं। यहाँ हो गया। चलिए इस वायर को मैंने काट दिया। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ हम सप्लाई देकर चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं ऑन करने के बाद में इंडिकेटर जल रहा है, यानी कि पता चल रहा है कि जो ट्रांसफार्मर में सप्लाई मिलना चाहिए मिल गया। और यहाँ जीरो पीसीबी बोर्ड को हम इस पर हम एक रिले लगाएंगे। तो इस तरह से मैंने इस रिले को लगा दिया। उसके बाद में एक डायोड लेंगे हम, जो कि 4007 नंबर का ये डायोड है। इसका सिल्वर कलर का जो पॉइंट होता है प्लस का होता है और जिधर सादा काला होता है वो माइनस का होता है। तो चलिए यहाँ रिले पर सबसे पहले हम समझ लेते हैं। दोनों साइड का देख रहे हैं पिन, ये आपको कॉइल के लिए बीच वाला पॉइंट पोल होता है और ये वाला एनसी होता है, इधर वाला एनओ होता है।
इस तरह से ये एनओ होता है, दोनों साइड वाला जो होता है कॉइल के लिए होता है। तो यहाँ डायोड को हम क्या करेंगे, इस तरह से रखेंगे। तो चलिए हम पीसीबी बोर्ड में इसको, इस डायोड को लगा लेते हैं। डायोड को लगाने के बाद में डायोड को क्या करेंगे, जो रिले का कॉइल है दोनों कॉइल पर हम इसको कनेक्ट करके और सोल्डिंग कर लेंगे। चलिए साइज के अनुसार मैंने काट कर लिया और इसके बाद में इस पर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेना है, ज्वाइंट कर देना है। तो चलिए हम अच्छी तरह से सोल्डिंग कर दिए। उसके बाद में हमको एक ट्रांजिस्टर लेना होगा। यहाँ पर बी सी पाँच सौ सैंतालीस नंबर का ट्रांजिस्टर है। ट्रांजिस्टर का कलेक्टर वाला जो पॉइंट है आपको डायोड के माइनस पॉइंट से सोल्डिंग करना है। देख रहे हैं यहाँ पर कलेक्टर वाला पॉइंट, सबसे किनारा वाला एक साइड का पॉइंट आपको डायोड के माइनस से सोल्डिंग कर लेना है। ये जो रेजिस्टेंस है ये किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, इसको ट्रांजिस्टर के बीच वाला जो बेस होता है बेस पर हमको इसमें लगाकर सोल्डिंग करना है। तो चलिए हम ट्रांजिस्टर के बीच वाला पॉइंट पर लगाकर सोल्डिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस को हम पीसीबी बोर्ड में लगा लेते हैं अच्छी तरह से और उसके बाद में ट्रांजिस्टर के बीच वाला पॉइंट और रेजिस्टेंस को आपस में कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करके इसको अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लिया और ट्रांजिस्टर का एमीटर पॉइंट बच गया है जो कि माइनस पॉइंट से हम देंगे। तो उसके बाद में हमको अब लेना होगा डायोड। तो यहाँ पर मैंने इसमें से 4007 नंबर का चार डायोड लेंगे और इस डायोड को ब्रिज रेक्टिफायर डायोड बनाना है। तो ब्रिज रेक्टिफायर डायोड बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ साइड में इस तरह से चारों डायोड को लगा लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने चारों डायोड को इस तरह से लगाकर और इसको ब्रिज रेक्टिफायर में हम बदल देंगे, क्योंकि इस पर मेन ट्रांसफार्मर से हम कनेक्शन देंगे तो यहाँ से प्लस और माइनस का दो पॉइंट निकलेगा। तो चलिए इस तरह से जितना एक्स्ट्रा वायर इसमें निकला है सारे वायर को कटर की मदद से काट कर बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पर समझ लेंगे इधर जो होता है माइनस होता है, इधर प्लस होता है, और बीच वाला में दोनों इस तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। इस पर ट्रांसफार्मर का जो सेकेंडरी वायर है इस पर कनेक्शन करना है। तो चलिए सबसे पहले हम सोल्डिंग कर लेते हैं अच्छी तरह से, और इधर भी सोल्डिंग कर लेते हैं। ये जो है ब्रिज रेक्टिफायर बनकर तैयार हो गया है। और यहाँ पर हम आपको कनेक्शन करना है तो ट्रांसफार्मर का देख रहे हैं दोनों प्लस और माइनस, प्लस माइनस वापस में ज्वाइंट किया हुआ था, यहाँ पर मैंने कनेक्शन कर दिया। और ट्रांजिस्टर के बीच वाला रेजिस्टेंस से, ट्रांजिस्टर के बीच वाला बेस से एक रेजिस्टेंस निकाले हैं। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, डायोड के प्लस वाला और ये डायोड के प्लस वाला आपस में कनेक्ट कर देना है इस तरह से। तो चलिए यहाँ पर मैंने कुछ वायर का टुकड़ा ने ले लिया है और यहाँ डायोड के प्लस ले ले आकर और जो ब्रिज रेक्टिफायर वाला जो डायोड निकाले थे यहाँ दोनों प्लस पर इस तरह से कोई भी होल में लगाकर यहाँ पर सोल्डिंग कर देना है। यहाँ से जो सप्लाई जाएगा रिले के एक साइड में प्लस सप्लाई जाएगा। तो चलिए यहाँ तो ये हो गया, इसको अच्छी तरह से चलिए हम रंगे से इस वायर को इस पर रंगा चढ़ा लेते हैं ताकि जो वायर है गल कर कभी ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पर ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी वायर का कनेक्शन कर दिए और यहाँ मैंने एक दो ब्लैक कलर का वायर लेंगे। तो ब्लैक कलर वायर का कनेक्शन कहाँ करना है, रिले के एक पोल से और रिले के एक एनसी पोल से। चलिए रिले के एक पोल से कनेक्शन कर दिए, रिले के एक एनसी जो पॉइंट होता है वहाँ पर हम इसको कनेक्शन कर देंगे। ये जो ब्लैक कलर वायर है आपका कंटेक्टर के कॉइल पर जाएगा। और उसके बाद में फिर दो येलो कलर का वायर लेंगे। तो एक वायर को हम यहाँ रिले के जो प्लस पॉइंट डायोड से गया है तो इस पर कनेक्शन कर देना है। और एक वायर एक वायर को जो ट्रांजिस्टर के बीच वाला बेस से रेजिस्टेंस ज्वाइंट किए हुए थे तो रेजिस्टेंस वाला एक पॉइंट पर इसको कनेक्शन कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने इसको कनेक्शन कर दिया। अब ये जो सर्किट बन के आपका तैयार हो गया है। और एक चीज़ और रह गया है, माइनस वाला जो डायोड का माइनस वाला पॉइंट है आपको ट्रांजिस्टर के एमीटर से कनेक्शन करना है। तो एक छोटा सा वायर का टुकड़ा ले लेंगे हम और ट्रांजिस्टर के जो एमीटर वाला पॉइंट है यह इधर जो एमीटर वाला होता है, एक ही एमीटर का पॉइंट पर हम इस तरह से कनेक्शन कर देंगे, सोल्डिंग कर देंगे और उसके बाद में ब्रिज रेक्टिफायर से जो माइनस पॉइंट निकलता है, माइनस सप्लाई, तो इस पर कनेक्शन कर देना है। अब ये सर्किट बनकर रेडी हो गया है और यहाँ जो वायर है, वायर को हम अच्छी तरह से साफ करके और चेक करके दिखाएंगे कि ये जो है आपका Samarsebale Starter में कैसे काम करता है। और यहाँ पर दो होल बचा हुआ है, तो इसमें भी हम रेजिस्टेंस द्वारा दो एलईडी बल्ब लगा देंगे, जो कि रेड कलर का हम एलईडी बल्ब लगाए थे, सेम उसी तरह से हमको इसमें भी रेजिस्टेंस और एलईडी बल्ब का सीरीज में लगाकर कनेक्शन कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक रेड कलर का, एक ग्रीन कलर का दो एलईडी बल्ब ले लिया है। इस तरह से ज्वाइंट कर देना है और इसमें एक एक रेजिस्टेंस लगा देना है दोनों साइड में 80 किलो ओम्स हो या 100 किलो ओम्स के बीच में। और यहाँ आपको प्लस वाला में रेड कलर और माइनस वाला में ग्रीन कलर का वायर लगा दिए और यहाँ से साइज ले हम वायर को काट लेते हैं। उसके बाद में जो ब्लैक कलर का वायर है उसको कनेक्शन हम करेंगे रेड कलर के जो इंडिकेटर लगाए थे पहले, तो इसके एक पॉइंट से ब्लैक कलर वायर को कनेक्शन कर देना है। और बाकी के दो वायर जो बचा हुआ है तो रेड कलर इस पर और ग्रीन कलर इस पर कनेक्शन कर देना है, यानी कि एनसी और एनओ पोल पर। तो चलिए हम यहाँ एनसी पॉइंट पर ग्रीन कलर का वायर का कनेक्शन कर दिए और एनओ जो पॉइंट है इस पर रेड कलर का कनेक्शन कर दिए। तो अब ये सर्किट बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। इसका कनेक्शन जो है आपका स्टार्टर से कैसे करना है हम अगला वीडियो में ज़रूर बतलाएंगे। तो चलिए इसमें देख रहे हैं हम सप्लाई दे दिए हैं और इस टच करेंगे, यानी कि आप सिंटेक्स में इस वायर को डालेंगे, आपका पानी भरेगा तो आपका जो ऑटो स्विच का कनेक्शन है ओपन हो जाएगा, स्टार्टर जो है आपका ऑफ हो जाएगा। इस तरह से काम करता है। तो इसको Samarsebale Starter से कनेक्शन कैसे करना है हम अगला वीडियो में ज़रूर बतलाएंगे और इसका लिंक हम इस वीडियो के नीचे डाल देंगे। तो उसके बाद में क्या करना है, यहाँ से वायर को इस तरह से टाई से बांध लेना है ताकि कोई भी वायर बाहर ना सुरकाए। तो यहाँ टाई से हम इसको बांध दिए और इस सर्किट को एक के पेपर लपेट कर और इस पर टेपिंग कर लेंगे और इस कैबिनेट में चिपका देंगे ताकि बॉडी में कहीं से करंट ना आए।
तो दोस्तों यहाँ पर इस जो सर्किट है बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दे, लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।